हे फ्रेंड्स, welcome. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम चेक कर रहे हैं कि आपके पर्सन के मन में अभी इसी वक्त जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, क्योंकि ये रीडिंग Timeless है, तब उनके मन में क्या चल रहा है, वो आपको क्या कहना चाहते हैं, उनका नेक्स्ट मूव इस कनेक्शन में क्या हो सकता है, कब हो सकता है एंड आपको क्या करना चाहिए। प्लस ये चार्म्स रीडिंग भी होगी, हम चार्म से भी चेक करेंगे कि आपके लिए क्या messages आते हैं, आपके लिए क्या guidance आती है, आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं एंड क्या कहना चाहते हैं। रीडिंग Timeless है, प्लस जनरल है, प्लस कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है, तो ज़रूरी नहीं है सभी से रेजोनेट करें। जिससे जितनी रेजोनेट करे उतनी रखें एंड बची हुई को जाने दें। कुछ लोगों से ये पूरी रेजोनेट करेगी, कुछ लोगों से ये थोड़ी करेगी, कुछ लोगों से ये भी हो सकता है कि ये बिल्कुल भी ना करे क्योंकि ये जनरल है। तो हम चेक कर रहे हैं कि आपके पर्सन के मन में जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं क्या चल रहा है। ओम साई राम लिखिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में और सबसे पहले सभी लोग एकदम पॉजिटिव हो जाएं। ओ my goodness, जैसे ही पॉजिटिविटी का नाम लिया है, फोर ऑफ वांड्स आया है, पार्टिसिपेशन आया है, एरीज लियो साज की एनर्जी आई है। आपके पर्सन के मन में बहुत कुछ चल रहा है, लेकिन मैं आपको बारी बारी से एक्सप्लेन करूंगी क्या चल रहा है। फायर एनर्जी है, फायर एनर्जी दिखाती है लव को, रोमांस को, पैशन को, इंटीमेसी को, फिजिकल relationship को, और साथ ही में बैलेंस एनर्जी है जो दिखाती है कि ये relationship या फिर ये फिज़िकल इंटीमेसी या फिर ये रोमांटिक पल, ये सिर्फ एक दो दिन, एक दो महीने या एक दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं, ये सोच रहे हैं जन्मों जन्मों के लिए, पूरी ज़िंदगी के लिए। तो आपके पर्सन के मन में आपको लेकर प्यार तो है ही, साथ ही में सेक्सुअल डिज़ायर्स हैं, फिज़िकल डिज़ायर्स हैं, इंटीमेसी की डिज़ायर्स हैं, आपको पूरी तरह से अपना बना लेने की डिज़ायर्स हैं। लेकिन ये डिज़ायर्स शॉर्ट टर्म के लिए नहीं हैं, लॉन्ग टर्म के लिए हैं, लाइफ लॉन्ग के लिए हैं, फॉरएवर के लिए हैं। आपके पर्सन खुद को बैलेंस कर रहे हैं, अपनी परिस्थितियों को बैलेंस कर रहे हैं और कई लोगों के पर्सन काफ़ी हद तक बैलेंस कर भी चुके हैं। हो सकता है हाल फिलहाल में उनकी तरफ से आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलने भी शुरू हो गए हों या फिर बहुत जल्दी मिलने शुरू हो जाएंगे। It's very good, I am very happy for you friends. And मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ काफ़ी लोग स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, काफ़ी लोग सोलमेट्स हैं, कुछ लोग twin flames हैं एंड आपके पर्सन इस रिश्ते में अब मैरिज चाहते हैं, इस रिश्ते में सेलिब्रेशन चाहते हैं, इस रिश्ते में वो चाहते हैं आपके साथ एंगेज्ड होना, लाइफ लॉन्ग कनेक्टिविटी बनाना, और अगर आप बाय चांस सेपरेशन फेज में हैं तो वो आपके साथ रिकन्सिलेशन मैं यहाँ पे नहीं कहूँगी क्योंकि रिकन्सिलेशन बनता रहता है, बिगड़ता रहता है, कभी हुआ फिर फिर ब्लॉक हो गया, फिर अनब्लॉक हो गए, फिर ब्लॉक हो गए, नॉट लाइक दिस. यहाँ कार्ड है रीयूनियन का, तो वो आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं और बहुत जल्दी आपकी तरफ रीयूनियन के लिए आते हुए भी दिखाई देते हैं। कॉन्ग्रेचुलेशंस इन एडवांस। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके रीयूनियन और मैरिज कुछ भी हो, लेकिन उसके लिए सभी लोग राज़ी नहीं होंगे। कुछ लोग राज़ी होंगे, कुछ लोग राज़ी नहीं होंगे, लेकिन अब आप लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जो मान जाता है उसको इनविटेशन है, जो नहीं मानता है उसको भी इनविटेशन है, आना चाहे तो आ सकते हैं, आपको सपोर्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ मुंह फुलाकर एक साइड में बैठ भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कुछ फैमिली मेम्बर्स, कुछ फ्रेंड्स बहुत एक्साइटेड होंगे इस इन सब चीज़ों के लिए, वहीं कुछ की नाराज़गी का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। और कार्ड लेते हैं, क्या बत-, बताता है कार्ड आपके लिए। ये डिवाइन टैरो हैं, ये जो भी बताते हैं एकदम एग्जैक्ट बताते हैं, सो इन पे कोई डाउट मत रखना। एंड टर्निंग इन, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फोर है, what a कोइंसिडेंस। और टर्निंग इन में एक फीमेल है जो कि कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी से भी कनेक्टेड होती है। नो मैटर कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, बट मैं ये देख पा रही हूँ आप लोगों ने काफ़ी मेडिटेशन की है, मैनिफेस्टेशन की है, खुद को काफ़ी इम्प्रूव किया है, खुद के चक्रास को बैलेंस किया है, नेगेटिव एनर्जी को खुद से दूर किया है और आप इंटरनली काफ़ी पॉजिटिव हो, काफ़ी शांत हो, काफ़ी मैच्योर हो एंड काफ़ी डिवाइन से कनेक्टेड फील करते हो। अब आप औरों की कहा सुनी पर विश्वास नहीं करते, जो आपका दिल कहता है, जो आपकी इंट्यूशन कहती है, जो आपको डिवाइन से guidance मिलती है, जस्ट आप उसको सुनते हो और उसको फॉलो करते हो। हो सकता है कभी आपने इस पर्सन को बहुत बार अपनी तरफ से कुछ ऑफ़र किया हो या फिर अपनी तरफ से कोई प्रपोजल सेंड किया हो, लेकिन काफ़ी टाइम से मैं देख रही हूँ आप भी शांत हो और वेट कर रहे हो वो डिवाइन टाइमिंग का, जब ये पर्सन खुद आपकी तरफ आगे आए और उन एक्शंस को लें। वही मैं बताना चाहूँगी, आपके पर्सन की एनर्जी भी यही बताती है कि डबल फोर है, वो पहले से काफ़ी बैलेंस हैं, रीयूनियन और मैरिज के लिए रेडी हैं एंड अपनी इंट्यूशन को सुन पा रहे हैं, उसको फॉलो कर पा रहे हैं और इधर उधर की बातों पर अब वो बिलीव नहीं कर रहे, जो उनकी इंट्यूशन कहती है उसी को बिलीव करते हैं और उसी को फॉलो भी करते हैं। एक और कार्ड मैं निकालती हूँ, क्या आता है उनके मन में अभी क्या चल रहा है। मोरालिटी, वो बहुत ही तमीज वाले तरीके से, सलीके से, मैनरेबल वे से आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस एनर्जी है। सारे वाद विवाद, सारे मनमुटाव, सारी नाराज़गियों को दूर कर देना चाहते हैं।
अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट जोन में हो तो बहुत जल्दी आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपको कॉल मैसेज करके आपसे रिकनेक्ट होना चाहते हैं, आपको कहीं घुमाने ले जाना चाहते हैं, आपके साथ इस रिश्ते की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। और इस बार आपको उनकी रूडनेस, उनकी ईगो का सामना नहीं करना पड़ेगा। वो बहुत ही पोलाइट वे में आपकी तरफ सामने आते हुए दिखाई देते हैं। अब हम चेक करते हैं कि वो आपको कहना क्या चाहते हैं। वो आपको कहना चाहते हैं कि आपका शेयरिंग नेचर, आपका काइंड हार्टेड बिहेवियर, आपकी सुंदरता, वैसे तो सभी लोग सुंदर होते हैं, लेकिन जितने आप उन्हें सुंदर लगते हो उतना उन्हें कोई सुंदर नहीं लगता। आपकी सुंदरता पे वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं एंड आपका शेयरिंग नेचर उनको बहुत पसंद है, आपका काइंड हार्टेड दिल उन्हें बहुत पसंद है और उन्हें पता है कि आप उनसे बहुत प्यार करते हो। और सिमिलरली उन्हें ये भी पता है कि आपके मन में भी intimacy, sexual, physical and love वाली सभी डिज़ायर्स हैं। कंसिक्वेंटली उनके मन में भी है। बहुत टाइम से जिन पलों का आपको वेट है उनको भी वेट है। फाइनली वो इन पलों को आगे ले जाना चाहते हैं और आपकी विश पूरी करना चाहते हैं। वो आपको कहना चाहते हैं बहुत जल्दी वो आपसे सब कुछ शेयर करेंगे, जो भी आपके मन के डाउट हैं उनको वो दूर करेंगे एंड डेफिनेटली कोई ऑफर उनकी तरफ से आ सकता है सॉलिड बहुत जल्दी, जिसका आपको काफ़ी टाइम से वेट है। ठीक है, आ, उनके नेक्स्ट सेक्शन से पूर्व हम लोग चार्म्स रीडिंग देखते हैं कि चार्म्स क्या कहते हैं। ऐसे में चार्म्स क्या कहते हैं, चार्म्स हम इन पे रख लेते हैं। ऐसे में चार्म्स क्या कहते हैं कि उनके मन में क्या चल रहा है। थोड़े से ही चार्म्स मुझे चाहिए, ज़्यादा नहीं, बट जितने भी आएंगे डेफिनेटली मैं उनको एक्सप्लेन करूँगी। मुझे ये सिंबल एक स्पिरिचुअलिटी का सिंबल दिखाई दे रहा है, एक ओमकार का सिंबल दिखाई दे रहा है। Don't know आपको क्या दिखाई दे रहा है, जिसमें वो कहना चाहते हैं कि वो डिवाइन की guidance को सुन पा रहे हैं, रिसीव कर स-, रिसीव कर पा रहे हैं, इस कनेक्शन में नई शुरुआत के लिए रेडी हो रहे हैं। वो आपको कहना चाहते हैं कि उनकी नज़र बड़ी दूर की हो गई है, अब ना ही वो कान के कच्चे हैं जो किसी की भी बात पे विश्वास कर लें, और ना ही उनके विचारों में उनको कोई अब डाउट रहा है। उन्हें सब कुछ क्लियर हो चुका है, वो काफ़ी वाइज हो चुके हैं, मैच्योर हो चुके हैं। अब उन्हें आपकी तरफ बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। वो आपको कहना चाहते हैं लीफ, एक ब्यूटीफुल सी लीफ है यहाँ पर। वो आपको कहना चाहते हैं कि वो अब इस रिश्ते में ग्रोथ चाहते हैं, इस रिश्ते में प्रॉस्पेरिटी चाहते हैं, लाइफ लॉन्ग कनेक्टिविटी चाहते हैं।
अगेन स्पिरिचुअलिटी का सिंबल है दैट मीन्स जिस भी डिवाइन यूनिवर्स से आप कनेक्टेड हो, ये उसका सिंबल है जिसमें वो आपको बताना चाहते हैं कि डेफिनेटली डिवाइन आप लोगों के रिश्ते को ब्लेस कर रहे हैं। दो बार सिंबल आए हैं और आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देखो तो दो ब्यूटीफुल सी मशा मशालें आई हैं, ठीक है, जिसमें वो कहना चाहते हैं कि डिवाइन उनको रोशनी दिखा रही है, डिवाइन उनको रास्ता दिखाई दे रही है, दिखा रही है, जिसको फॉलो करके वो आपकी तरफ बढ़ रहे हैं। और साथ ही में ये दो मशाले ये भी दिखा रही हैं कि अब आपके रिश्ते में आगे सिर्फ और सिर्फ लाइट होगी, कोई नेगेटिविटी नहीं, कोई नाराज़गी नहीं, कोई आ, भी किसी भी लोग लोगों का मैनिपुलेशन नहीं। एंड आपके रिश्ते में सिर्फ ब्राइटनेस होगी, रोशनी होगी एंड आप लोगों के रिश्ते में सिर्फ और सिर्फ आगे ग्रोथ होगी। देन लास्ट में है हमारे पास ब्यूटीफुल सा sunflower which is implying again a new beginning, light from the sun and सारी नेगेटिविटी का रिमूवल एंड आपके रिश्ते में ब्यूटीफुल सी ग्रोथ, अबंडेंस। अगर आप लोग मैरिड हैं और सोच रहे हैं कि रीयूनियन या रिकन्सिलेशन के बाद आप लोगों का बेबी होना चाहिए तो उसकी पॉसिबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है कि आप लोगों को बहुत जल्दी आफ्टर मैरिज या फिर आफ्टर रीयूनियन बेबी हो सकता है। आई होप कि अब आपको चार्म्स क्लियरली दिख रहे होंगे। तो ये चार्म्स आए हैं आपके फ्रेंड्स। अब मैं चेक कर रही हूँ कि उनका नेक्स्ट मूव आपकी तरफ क्या हो सकता है। ओम Sai Ram. The fool, the fool is again implying a new beginning, a fresh new restart, जिसमें सारी नेगेटिविटी ओवर हो चुकी है, किसी का कोई इंटरफेयर भी नहीं है, क्योंकि ये अब किसी और का इंटरफेयर सुनना भी नहीं चाहते। और डेफिनेटली आपको प्रपोज करते हुए दिखाई देते हैं, आपके साथ मैरिज रियूनियन करते हुए दिखाई देते हैं, आपके साथ दोबारा से कनेक्ट होते हुए दिखाई देते हैं, आपके साथ हनीमून पे जाते हुए दिखाई देते हैं, ट्रैवल करते हुए दिखाई देते हैं, लाइफ को एंजॉय करते हुए दिखाई देते हैं। एंड अब लास्ट मैसेज, आपको क्या करना चाहिए? अबंडेंस। आपको अपनी ग्रोथ पर ध्यान देना चाहिए, आपको बैलेंस रहना चाहिए, आपको अपने करियर पर फोकस करना चाहिए, आपको सभी चीज़ों में प्रॉपर बैलेंस रखना चाहिए और आपको लॉन्ग टर्म कनेक्टिविटी में विश्वास रखना चाहिए। डेफिनेटली मैं बहुत जल्दी आपकी तरफ एक्शन आ रहा है, बट स्टिल मैं कार्ड ले रही हूँ, कब तक आ रहा है? थ्री वीक्स, थ्री मंथ्स या फिर थ्री डेज, या फिर कुछ लोगों के लिए विद इन थ्री मिनट्स। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं आपको उनकी तरफ से कोई पॉजिटिव सिग्नल मिल सकता है, कोई पॉजिटिव जेस्चर मिल सकता है, ठीक है। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग, ये थे आप लोगों के लिए चार्म्स। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर से करें। Thank you so much for watching. May God bless you.